नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू और आप देख रहे हैं Sonu automation technology channel. इस वीडियो में Solar panel इंस्टॉल करना सिखाऊंगा। अब मेरे केस में यहाँ पे दोस्तों 600 वाट का सेटअप रहेगा, क्योंकि 210 का मेरे पास तीन पैनल है और कुछ पैनल जो है वो पहले से भी पड़ी हुई हैं। देखिए एक यहाँ पे है, इसका ऊपर से जो ग्लास है सिर्फ वही ब्रेक हुआ है, जो प्रिंट है यहाँ पे ये बिल्कुल सही है, करंट दे रहा है, फुल करंट दे रहा है। उसके बाद एक पैनल छोटा सा वहाँ दिख रहा है, तो उसको मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर पे नहीं ऐड होगा क्योंकि वो छोटा पैनल है तो वो बाहर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे दो पैनल मेरा बिल्कुल न्यू है, देखिए 210 वाट का यहाँ पे दो पैनल मेरा नया है, ईस्टमैन का है। और ये सब जो टोटल तीन पैनल हो रहे हैं, दो इसमें है और एक पैनल यहाँ पे है, तीन पैनल हो रहा है। और तीनों पैनल को मैं स्ट्रक्चर पे लगाऊंगा। देखिए स्ट्रक्चर पे अगर आप नहीं फिट करेंगे तो नतीजा यही होगा, ये टूट जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर पे फिट करना है। पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा। और यहाँ पे जो मेरा इन्वर्टर लगने वाला है 1400 वीए का है, तो कनेक्शन के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा। सीरीज कनेक्शन क्या है, पैरेलल कनेक्शन क्या है, मल्टीपल पैनल जो आप कैसे ऐड करेंगे सीरीज में और पैरेलल में, कंप्लीट जानकारी डिटेल में दूंगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए पैनल को फिट करने के लिए सबसे पहले ये स्ट्रक्चर बनाया जाएगा। स्ट्रक्चर का जितना भी पार्ट है, चलिए वो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये स्ट्रक्चर है। स्ट्रक्चर का यहाँ पे ये दो लेग है, दरअसल दो लेग पे इसको मैं सेट करने वाला हूँ। और ये मेरा राफ्टर हो गया, ठीक है। देखिए एंगल आपको चेक करना है, ये बिल्कुल 90 डिग्री पे होना चाहिए, सीधा इस तरह से स्पीड लेवल से आप चेक करेंगे। उसके बाद राफ्टर को फिट करने के लिए देखिए यहाँ पे ये, ये वाला जो क्लैंप है ये है, और उसके बाद ये देखिए ये एक तो लगेगा अपना इसके ऊपर और एक लगेगा एकदम वहाँ पे लास्ट पे। उसके बाद पैनल को माउंट करने के लिए एक पैनल से दूसरा पैनल जो है लॉक करने के लिए ये वाला क्लैंप लगेगा, और ये ऐसे नहीं लगेगा, स्प्रिंग नट बोल्ट के सहारे लगेगा ये वाला जो आप देख रहे हैं, देखिए इसके सहारे। उसके बाद कुछ फास्टनर है जिसके सहारे हम लोग इसको जो है फिट करेंगे। तो ये वीडियो जो है लंबा भी हो सकता है, पूरी कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। इन्वर्टर के बारे में बताऊंगा, कनेक्शन के बारे में बताऊंगा, स्ट्रक्चर फिट करना बताऊंगा, पूरी कंप्लीट जानकारी मिलेगी, बस आप वीडियो में बने रहिए। अब देखिए यहाँ पे होल कर लिया, चार होल यहाँ पे इस लेग में लगेगा और चार होल इस लेग के लिए यहाँ पे मैं बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर आप फिट कर रहे हैं ना, आपका जो पैनल का लंबाई है उसके हिसाब से इसको आप फिट करेंगे, बीच में ज़्यादा गैप नहीं देना है। अगर सपोर्ट नहीं है, जैसे सेंटर में अगर सपोर्ट पत्ती नहीं है तो फिर ज़्यादा गैप नहीं देंगे, अदरवाइज पैनल जो है टूटने का खतरा रहता है। तो करीब करके ही लगाएंगे। मेरे केस में जो मेरा पैनल का जो लंबाई है 59 है, इसलिए मैं यहाँ पे ढाई फीट का गैप दिया हूँ, 30 इंच का गैप है मेरा। और यहाँ पे 15 इंच इधर, 15 इंच इधर मेरा बाहर रहेगा हल्का हल्का, ठीक है।
अब यहाँ पे सबसे पहले फास्टनर लगाएंगे। फास्टनर लगाने के बाद ये वाला जो लेग है यहाँ पे रख के हल्का सा, ठीक है, हल्का सा टाइट करेंगे। उसके बाद आगे वाला जो है आगे भी फास्टनर लगेगा, लेग लगेगा वहाँ पे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे पैनल का स्ट्रक्चर मेरा यहाँ पे पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुका है। अब इसके ऊपर पैनल रखने के लिए बिल्कुल ये रेडी हो गया है। देखिए अच्छी तरह से फिक्स करना है। अब आप देख सकते हैं कहीं भी ये हिल नहीं रहा है, पूरा प्रॉपर ये फिक्स हो गया है। चार फास्टनर यहाँ पे दिया, उसके बाद दो फास्टनर यहाँ पे दिया, उसी तरह से उसमें भी दो वहाँ पे है और चार फास्टनर मेरा इस साइड में है। तो ये मेरा स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं पूरी तरह से रेडी है। 24 डिग्री यहाँ पे ये जो है झुकाव है इसका। इसके ऊपर अब हम लोग पैनल रखेंगे। अब यहाँ पे स्प्रिंग वाला जो नट है ना, वो यहाँ पे सबसे पहले आपको अंदर डाल लेना है पैनल रखने से पहले, ताकि जो है पैनल को लॉक किया जा सके। कैसे लगाना है देखिए, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे देखिए इस तरह से लगाया है। स्प्रिंग वाला ये सिरा नीचे जाएगा, सिंपल यहाँ पे रखना है। उसके बाद इसको प्रेस करना है, इस तरह से प्रेस करेंगे। देखिए ध्यान रहे यहाँ पे ये खांचा दिया हुआ है लॉक करने के लिए, तो ये वाला ऊपर रहेगा। देखिए यहाँ पे इस तरह से प्रेस किया, उसके बाद घुमा देना है। देखिए अब ये यहाँ पे इस तरह से होल्ड हो गया है, मतलब कि रुक गया है। अब इसको आप आगे पीछे इस तरह से ले जा सकते हैं। देखिए ठीक है, यहाँ पे लगा लिया, एक यहाँ पे है, उसके बाद एक यहाँ पे है, और ये वाला जाएगा सेंटर में पैनल टू पैनल लॉक करने के लिए। अब इसके ऊपर पैनल रखता हूँ मैं, उसके बाद बताता हूँ आगे का प्रोसेस। अभी भी बहुत कुछ बाकी है वीडियो में समझना आपके लिए। देखिए पैनल को यहाँ पे रखने के बाद, हालांकि नीचे से उधर से रखते हुए आना चाहिए, मैं लेकिन इसको मैं ऊपर से लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये लास्ट में लगेगा और एक इस तरह से एंड में लगेगा। अभी देखिए ये लास्ट वाला यहाँ पे है और एक उस साइड मेरा लगेगा। तो अभी यहाँ पे इसको हम लोग रोके हैं और यहाँ पे देखिए इसका जो है ना ये स्प्रिंग नीचे रहेगा, देख रहे हैं ना। उसके बाद ये नट इसी तरह से यहाँ पे आके ये टाइट हो गया है। देखिए तो अभी एक है, इसी तरह से रखते हुए जाएंगे। और ये नीचे हो जा रहा है ना, ये नीचे हो जा रहा है, उसके बाद लास्ट वाला एकदम नीचे हो जा रहा है, तो उसमें वायर आपको पहले लगा लेना है, नहीं तो फिर वायर जो है आप वहाँ पे कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। हालांकि देखिए इसका जो यहाँ पे मॉड्यूल है ना, देखिए कनेक्टर जो है वो यहाँ पे रहेगा, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे तो इजीली कनेक्शन हो जाएगा, लेकिन जो आगे वाले जो पैनल है ना उसमें वायर पहले आपको लगा लेना है। पैनल का स्पेसिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले कौन सा पैनल है, किस टाइप का है, इसमें बीओसी क्या है, मैक्सिमम पावर जो है पी मैक्स का मतलब मैक्सिमम पावर 210 वाट का है। Voltage एट मैक्स पावर देखिए इक्कीस पॉइंट सेवेंटी वन वोल्ट। उसके बाद देखिए current at max power I M P nine point sixty eight ampere. फिर यहाँ पे ओपन सर्किट voltage जो है बी ओ सी यहाँ पे दिया हुआ है, बी ओ सी voltage इसका 24.76 वोल्ट है, ठीक है। उसके बाद शॉर्ट सर्किट करंट जो है I S C देखिए 10.50 एम्पियर का है। तो यहाँ पे इस तरह से इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो यहाँ पे है। ईस्टमैन का ये मेरा 210 वाट का पैनल है। स्पेसिफिकेशन आपने देख लिया। अब यहाँ पे तीनों पैनल को मैं सेट करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि जो है इसका कनेक्शन आप कैसे करेंगे सीरीज में और पैरेलल में। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों जो मेरा यहाँ पे Solar panel है ये पूरी तरह से स्ट्रक्चर के ऊपर फिट हो गया है। सबसे पहले मैंने आपको दिखाया कि स्ट्रक्चर आप कैसे फिट करेंगे। स्ट्रक्चर के बाद देखिए पैनल यहाँ पे मेरा फिट हो गया है। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर का जो भी फिक्सर है देखिए यहाँ पे पैनल को लॉक करने के लिए एंड टू स्टार्टिंग में लगता है। देखिए यहाँ पे इस तरह से, उसके बाद यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। उसके बाद सेंटर में ये वाला जो क्लैंप है ये लगता है, देखिए उस साइड भी है, एक वहाँ पे है, एक यहाँ पे है। अब मेरे केस में देख सकते हो आप, मैं टोटल जो पैनल है यहाँ पे चार पैनल लगा हुआ है। 210 का मेरे पास दो पैनल है, एक ये एक ये, उसके बाद 150 वाट का एक ये है, 100 वाट का वो है। तो यहाँ पे 250 वाट ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो है 420 वोल्ट ये हो गया। टोटल जो यहाँ पे 690 वाट का सेटअप हो रहा है, एक तरह से मान लीजिए 700 वाट का सेटअप है। और यहाँ पे अब जो इन्वर्टर है ना वो देखिए यहाँ पे है मेरा ईस्टमैन का इन्वर्टर है, ये Solar inverter है। ये मैं आपको इसका स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। तीन डिफरेंट फंक्शन के साथ ये काम करता है। यहाँ पे जो है जहाँ पे ये Solar panel लगा हुआ है यहाँ पे किसी भी तरह का सप्लाई नहीं है। इंस्टॉल करते हुए अभी आप देख सकते हैं हम लोग जो है यहाँ पे तकरीबन तीन बजे आए हुए हैं। और अभी देखिए यहाँ पे ये वेस्ट साइड है, सूरज पूरा डूब गया है, लेकिन ये जो पैनल है अभी भी थोड़ा सप्लाई दे रहा है, voltage मतलब कम हो गया है। और अब चलिए बताता हूँ यहाँ पे जो इन्वर्टर है तीन डिफरेंट फंक्शन में काम करेगा। जैसे मान लीजिए सप्लाई है, उसके बाद सोलर भी है। तो अगर आप चाहते हैं कि जो आपका यहाँ पे सोलर वाला हो वो आपके घर में ना आए, यानी कि लोड ना हो, वो सिर्फ बैटरी को चार्ज करेगा। या फिर इस तरह से हो सकता है कि अब यहाँ पे देखिए क्या होता है कि जब आपका बैटरी फुल हो जाएगा तो अब ऑटोमेटिक ये बाईपास हो जाएगा, जो आपका सोलर वाला सप्लाई है उस पर आपके घर का लोड चलेगा ऑटोमेटिक। बैटरी का जो सप्लाई है वो यूज नहीं होगा। जब सोलर जो है सप्लाई देना बंद करेगा, कम कर देगा, उसके बाद आपका बैटरी का बैकअप जो सप्लाई है वो यूज होने लगेगा। इसका मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी ये ऊपर है, मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे थोड़ा लाइट है, उजाला है, इसलिए यहाँ पे रखा है मैंने। नीचे चलूँगा, दिखाऊँगा इसका जो कनेक्शन है कैसे आप करेंगे और Solar panel का कनेक्शन आप कैसे करेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए बैक साइड से यहाँ पे देखिए टोटल सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे दिया है ग्रिड charging इनेबल डिसेबल, यानी कि ग्रिड charging को आप इनेबल करना चाहते हैं ऊपर करेंगे इनेबल हो जाएगा, डिसेबल करना है डिसेबल कर देंगे। इनपुट voltage यहाँ पे इंडिकेटर है शो होगा। उसके बाद नैरो इनेबल का इंडिकेटर यहाँ पे है, अभी जब सप्लाई कनेक्ट होगा दिखाएगा। देखिए सारा फंक्शन यहाँ पे दिया है, वाइड है, सारा फंक्शन यहाँ पे दिया हुआ है। आप जो मैं आपको बताया हूँ तीन डिफरेंट फंक्शन यहीं से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अपना जो आउटपुट्स है वो यहाँ पे आएगा। टोटल जो लोड है 1400 वाट का इन्वर्टर है, फुल लोड पे कभी भी नहीं चलाना चाहिए। जैसे 1400 वाट का है ये तो 1200 वाट आप लोड दे सकते हैं। यहाँ पे सोलर का इनपुट सप्लाई कनेक्ट होगा। उसके बाद यहाँ पे ये अपना फ़ैन है, बैटरी वाला जो मेन वायर है वो ये है। देखिए यहाँ पे 16 स्क्वायर एमएम का ये वायर है, काफ़ी हैवी है। और डीसी सप्लाई जो है ये जो है स्थिर voltage है, तो आपको क्या करना है, voltage ड्रॉप होता है इसमें, ड्रॉप ना हो इसलिए आप मोटे गेज का वायर यहाँ पे आप लगाएंगे। अब दोस्तों पैनल का आउटपुट जो है वो मैं यहाँ पे नीचे भेज दिया। पैनल में जो आउटपुट सप्लाई है जो इन्वर्टर में जाके कनेक्ट होगा वो मैं कनेक्ट कर दिया हूँ। अब यहाँ पे देखिए धूप हो गया है, अगले दिन मैं आया हूँ क्योंकि कल जो है ये पूरा शाम हो गया था, voltage ज़ीरो हो गया था। तो आज मैं अब आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा इसका जो voltage है वो कितना दे रहा है। फुल voltage देगा क्योंकि पूरी धूप है। चार पैनल यहाँ पे कनेक्ट है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, देखिए दो तरह से कनेक्शन होता है, एक तो सीरीज और एक तो पैरेलल। सीरीज कनेक्शन में voltage बढ़ता है और पैरेलल में voltage जो है वो समान रहता है। मतलब कि जैसे देखिए यहाँ पे मेरा तीन पैनल है ना, इसका जो voltage है बीओसी voltage वो यहाँ पे 23 पॉइंट कुछ दिखाया है। तो कुल मिला के जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल आपको बताता हूँ, मान लीजिए बैटरी है, अगर 10 बैटरी है, 12 वोल्ट की 10 बैटरी है, तो अगर आप उसको सीरीज में करेंगे तो voltage बढ़ जाएगा और पैरेलल में कनेक्शन करेंगे तो उसका जो voltage है वो समान रहेगा, 12 वोल्ट ही रहेगा। ठीक है, कनेक्शन कैसे करना है, सीरीज में आप कैसे करेंगे, देखिए सीरीज में प्लस माइनस प्लस माइनस करते हुए जाएंगे, लास्ट में प्लस माइनस बचेगा आपका जो यूज में होने वाला है। और पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है कि मान लीजिए आपका 10 बैटरी है तो 10 का प्लस एक में ऐड होगा, 10 का माइनस एक में ऐड होगा। ठीक है, यानी कि 10 का नेगेटिव एक साथ होगा और 10 का पॉजिटिव एक साथ होगा। ठीक है, तो उससे क्या होगा, उससे voltage आपका सेम रहेगा। 12 वोल्ट की बैटरी होगी तो 12 रहेगा और 24 वोल्ट की अगर बैटरी है, कोई सप्लाई है तो 24 वोल्ट होने वाला है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे आपने समझ लिया सीरीज और पैरेलल कनेक्शन क्या होते हैं। पैनल को आप सीरीज में भी कनेक्ट कर सकते हैं voltage बढ़ाने के लिए, और पैनल को अगर voltage आपको नहीं बढ़ाना है, voltage सेम रखना है, तो फिर आप इसको पैरेलल में इसका कनेक्शन करेंगे। मैं जो इसका कनेक्शन किया हूँ, मैं इसको सीरीज में नहीं किया हूँ, मैं इसका कनेक्शन पैरेलल में किया हूँ।
मेरा जो voltage है अभी यहाँ पे सारे voltage एक ही दिखाने वाला है, चाहे 19 हो सकता है या 20 हो सकता है। आइए दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये मेरा दो वायर है, एक तो है निगेटिव और एक है मेरा पॉजिटिव। अब इसमें मैं आपको voltage दिखाऊंगा। एक प्रोब को मैं यहाँ पे लगाया और दूसरा यहाँ पे दिए, ये वाला है।
ये वाला नहीं,
देखिए कितना voltage आ रहा है यहाँ पे, 22.1 वोल्ट, यानी कि 22 वोल्ट जो है ये सप्लाई दे रहा है, देख रहे हैं ना। तो ये फुल voltage अभी यहाँ पे दे रहा है, हल्का, हालांकि धूप थोड़ा सा यहाँ पे कम है तो voltage इसका और बढ़ेगा, ठीक है। अभी ये 22.2 वोल्ट सप्लाई ये दे रहा है। तो ये जो कनेक्शन है मेरा ये पैरेलल में मैंने किया हुआ है। जो चार पैनल है ना वो पैरेलल में है। अगर आप सीरीज में कनेक्शन करते हैं तो इसका जो voltage है वो बढ़ जाएगा। चार पैनल है तकरीबन जो है 100 के आसपास voltage ये आएगा, लेकिन ये पैरेलल में है इसलिए voltage इसका सेम है। देखिए इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ। अब नीचे चलिए इन्वर्टर में इसका फंक्शन मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए मेरा जो इन्वर्टर है इसको मैं यहाँ पे सेट किया हुआ हूँ। देखिए battery मेरा यहाँ पे है, साथ में दो battery और है जिसको बाद में मैं इसको कनेक्ट करूँगा पैरेलल में ही। और इन्वर्टर इसको मैं यहाँ पे रखा हुआ हूँ। लाइट जो है मेरे पास अभी यहाँ पे नहीं है, किसी भी तरह का ग्रिड सप्लाई यहाँ पे नहीं है, सिर्फ ये सोलर पे वर्क कर रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे जो सोलर है वो मेरा पूरी तरह से फुल करंट दे रहा है और यहाँ पे ये जो इन्वर्टर है मेरा ये चार्ज कर रहा है battery को। यहाँ पे जो आवाज़ आप सुन रहे हैं ना ये फ़ैन का है, कूलिंग के लिए फ़ैन अभी यहाँ पे चल रहा है। अब इसका फंक्शन मैं आपको दिखाता हूँ। Panel voltage, panel ampere, battery voltage, battery ampere, उसके बाद इन्वर्टर का आउटपुट, सब कुछ यहाँ पे दिखाएगा। देखिए 18.2 यहाँ पे ये दिखा रहा है battery एम्पियर, उसके बाद panel voltage 24.8 आया है, आउटपुट voltage 229 दिखाया है। उसके बाद देखिए, देखते जाइए आप, लोड जीरो जीरो, देखिए 13.1 वोल्ट battery voltage है ये। उसके बाद battery एम्पियर हो गया, panel voltage 21 आ रहा है, आउटपुट 230 है। तो ये पूरी तरह से वर्क कर रहा है। टोटल जो मेरे पास वाट है ना वो 700 वाट है और यहाँ पे हमारे घर में जो अभी यूज होने वाला है वो मैक्सिमम एक किलो वाट का लोड है, लेकिन पैनल अभी मेरा 700 वाट है, ठीक है। तो बाद में जो लोड है वो हम लोग बढ़ाएंगे। और यहाँ पे ये जो मेरा इन्वर्टर है 1400 वाट का है, तो इस पर हम लोग जो है 1400 वाट तक का लोड यहाँ पे डाल सकते हैं। तो अब दोस्तों मैं यहाँ पे आ गया हूँ ऊपर Solar panel के पास। नीचे मैं आपको दिखाया हूँ जो इन्वर्टर है वो ये चार्ज हो रहा है, सोलर से चार्ज हो रहा है। उसके बाद जो लाइट है, फ़ैन है, वो सब चल रहा है। 1400 वाट का इन्वर्टर है। अगर वन बाई वन करके अगर आप कोई चलाना चाहता है तो उससे जो है रेफ्रिजरेटर भी आपका चल जाएगा, जो कि कम वाट का होता है, सिर्फ स्टार्टिंग करंट जो है उसको ज़्यादा चाहिए। उसके बाद वॉशिंग मशीन भी चल जाएगा, 700 वाट का होता है। अब यहाँ पे लोगों का सवाल रहता है कि battery को चार्ज करने के लिए कितने Solar panel की आवश्यकता होगी। तो मैं आपको बता दूँ, देखिए अगर आपकी जो battery है 150 एच की है विदाउट सोलर वाली, तो उसको चार्ज करने के लिए मैक्सिमम जो करंट है दो यूनिट चाहिए और मिनिमम डेढ़ यूनिट चाहिए। तो डेढ़ से दो यूनिट करंट जो है वो आपका 400 से 500 वाट का सोलर जो है इजीली प्रोवाइड कर देगा। तो कुल मिला के अगर आपके पास 150 ES की बैटरी है तो उसको चार्ज करने के लिए, फुल चार्ज करने के लिए आपके पास मिनिमम 400 वाट और मैक्सिमम 500 वाट का पैनल होना चाहिए चार्ज के लिए। वो पूरा फुल चार्ज हो जाएगा, वो भी दिन भर में। और पैनल मेरे केस में यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा समथिंग 700 वाट के आसपास है, तो मेरा जो बैटरी है वो आठ घंटे में पूरा फुल चार्ज होने वाला है, ठीक है। तो अभी आपने देखा इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि स्ट्रक्चर आप कैसे लगाएंगे, साथ में कनेक्शन आप कैसे करेंगे, पैनल को आप कैसे फिट करेंगे, पूरी कंप्लीट जानकारी दिया। Solar panel से रिलेटेड कोई क्वेरी है, कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप कीजिए, उसके रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा मैं। अभी ये छोटे लेवल पर लगाया गया है, बहुत ही कम है, बड़े लेवल पे भी हम लोग लगाते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ जो कुछ भी एक्सप्लेन किया वो सब आपकी समझ में आया होगा। कहीं भी कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप कीजिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा मैं। साथ में ही अगर आप लोग चैनल पर नए हैं चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं पेज को जरूर फॉलो कीजिए। साथ में और भी सोशल मीडिया का लिंक मैंने आपको दिया है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप मुझे अभी फॉलो कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ फिर किसी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।